हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। आज आपको दिखाने वाले हैं बायोलॉजी का क्वेश्चन पेपर जो कि 2024 का है। और इसी तरह से आपको ये तो 2024 का बायोलॉजी का है, इसी तरह से 2024 का मैथ हो गया, chemistry, physics, economics, computer science, ये सभी का आपको अपलोड किया हुआ है, आपको जा कर के देख सकते हैं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने से फ़ायदा आपको ये होगा कि किस तरह का क्वेश्चन पूछता है, और कभी-कभी तो क्वेश्चन भी रिपीट कर देता है, इसलिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ज़रूर देखना चाहिए। और बता देते हैं कि 2022 का हो गया, 23 का, फिर 21, 20, 2019, 18, 17, 16, ये सब आ, सभी का आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और आपको बताते हैं कि इस चैनल पर आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करवाया जा रहा है, उसको आप जा कर के देखिए ताकि बोर्ड एग्जाम के लिए आपको बहुत मदद करेगा। और इसी तरह से हम क्लास ट्वेल्थ में भी आपको मदद करते रहेंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिखाएंगे और उसका आंसर भी बता देंगे कि कौन सा सही है। इस वीडियो में मेरा मकसद है क्वेश्चन आप तक पहुँचाना। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसमें टाइम दिया टोटल वन आवर है और फुल मार्क्स कितना है, फोर्टी है और फोर्टी क्वेश्चन भी है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक आप ज़रूर करें और कमेंट करके बता बताए कीजिए। और किसी ईयर का क्वेश्चन पेपर अगर आपको नहीं मिलता है तो आप ये भी बताए कीजिए, ठीक है, उसको हम चेक करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको हम दिखाएंगे, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर वन। देखिए इसमें कह रखा है symbiotic association of fungi and roots of higher plant is called, तो इसका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है, हिंदी में भी देख लीजिए। इसके बाद आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका ये रहा। इसमें लिखा हुआ important pigment present in Chlorophyceae, तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है ये रहा हिंदी में भी, तो देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री है। इसमें लिखा हुआ है in which group of animals is water vascular system found. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सभी आपको ऑप्शन दिखा रहे हैं, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का बाकी का ऑप्शन ये रहा, चार ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर, तो ये रहा question number four. In bio binomial system of nomenclature the first word of the name of an organism is the name of, तो इसमें चार ऑप्शन दिया तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है question number five, The hanging roots from the banyan tree are called, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है question number six. Question number six ये रहा, which of the following is a tissue that connects bone to bone. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन आपका ये रहा, which of the following structures is present only in the plant cells. तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका question number eight, which bond is present between two glucose molecules in a polysaccharide chain. तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और आपको बता देते हैं कि हिंदी में भी अगर आपको बायोलॉजी का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो भी आप बताएगा, हम आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसमें देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ which of the following is the correct sequence of phases in prophase one. तो इसका कौन सा सही ऑप्शन है, चारों ऑप्शन आपको दिखाते हैं, ये रहा आपका चार ऑप्शन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा सी। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन है वो आपका ये रहा question number ten. Question number ten में देखिए क्या रखा है, movement of water through the cell wall is, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये रहा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इसमें लिखा हुआ है the process of conversion of atmospheric nitrogen into ammonia is called. तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी सही हो जाएगा, नाइट्रोजन फिक्सन, ठीक है, अमोनियम फिक्सन मत मारेगा, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है question number twelve, which one of the following ions is essential for photolysis of water. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है Krebs cycle is known as, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इसका। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका है question number fourteen, which plant growth regular regulator induces ripening of fruit. तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्टीन का ए करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, तो इसमें आपको एक फिगर दिया हुआ है, ठीक है, ये आपका डायग्राम दिया है, इसका नाम पूछ रहा है कि ए बी सी का नाम क्या होगा, ठीक है, तीनों का नाम पूछ रहा है। तो इसमें से जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ओसोफेगस हो गया, बी आपका पेनक्रियाज हो गया और सी आपका डोडेनम हो गया, ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका ये रहा हिंदी में, चलिए सोलह है आइडेंटिफाई ए बी सी, फिर से फिगर आपको दिया हुआ देख लीजिए, ये रहा फिगर, ठीक है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये रहा आपका, हाँ, पूरा ऑप्शन नहीं है, पहले इतना देख लीजिए ए बी सी, ठीक है। तो आपको तो ए हो गया आपका ट्रेकिया, बी आपका हो गया डायफ्राम और सी आपका हो गया एल्वोली, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी नहीं सही होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन, ये तो रहा हिंदी में, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें लिखा हुआ है what is the normal blood pressure of an adult human being, ठीक है। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो वन ट्वेंटी एट्टी, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर आपका ये हिंदी में रहा, ठीक है। तो एटीन देख लीजिए, तो एटीन है आपका the structural and functional unit of kidney, तो क्या इसका है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है, हाँ, ये हिंदी में रहा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, उन्नीस में देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है number of vertebrae in human skeleton is, ठीक है। तो के केशरुका इसका हिंदी में कहते हैं कि संख्या कितनी होती है, तो इसकी जो संख्या होती है वो तैंतीस होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है which of the following is the largest part of the brain, तो ब्रेन के सबसे लार्जेस्ट पार्ट कौन सा है, तो ब्रेन पढ़े होंगे आप टेंथ क्लास में भी पढ़े होंगे, ठीक है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है सेरिब्रम, ठीक है, सेरिब्रम है और ये सेल, सेरिबेलम है। तो ये सब नाम और स्पेलिंग याद रखिएगा। इसके बाद आगे बढ़ जाएं तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, which endocrine gland secretes thyroxine hormone, तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा B, option number B correct हो जाएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर बाईस है, तो क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, इसमें लिखा हुआ है companion cells are closely associated with, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है हाँ तेईस, तो इसमें लिखा हुआ है larger sub unit of ribosome of a prokaryotic cell is, तो तेईस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, फिफ्टी। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है हाँ क्वेश्चन नंबर चौबीस, हु प्रपोज्ड सेल थ्योरी, तो चार ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है, तो ये हिंदी में हो गया, सी ऑप्शन बता दिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, पच्चीस में भी एक फिगर दिखाया गया है, क्वेश्चन पढ़ लीजिए। पच्चीस का जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है, ये हिंदी में रहा, ठीक है, ऑप्शन बी बता दिए। चलिए इसके बाद आगे है छब्बीस है, देखिए in which part of the digestive system does digestion of carbo carbohydrate start, ठीक है। तो चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, तो सही ऑप्शन आपका हो जाएगा ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो अगर आप टेंथ क्लास में बायोलॉजी अच्छे से पढ़ेंगे तो उसका लगभग थर्टी से फोर्टी परसेंट टेंथ क्लास वाला ही रहता है, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे है तो ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो बी मेरे ख्याल से सही है, तो ऑप्शन नंबर इसको बी सही मान लीजिएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें, नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर, ये हिंदी में रहा, ठीक है। तो चलिए इसके बाद है ट्वेंटी एट, तो आपको चूज करना है, ठीक है, कि कौन सा इसमें sequence of impulse transmission in the heart, तो इसमें कौन सा होगा, ये रहा आपके पास चार ऑप्शन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है, ठीक है, ट्वेंटी एट का, ट्वेंटी एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट आपका है अगला जो आपका है ऑप्शन नंबर, इसमें तो ए हो ही गया, ठीक है, आप सी के बारे में भी देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन, ये रहा आपका हिंदी में, ठीक है। चलिए इसके बाद है ट्वेंटी नाइन, इसमें लिखा हुआ है which of the following is responsible for the yellow colour of urine, ठीक है। तो कौन रिस्पॉन्सिबल है, चार ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो गया। इसका एक और नाम है, ये जो आपको लिखा हुआ है इसका एक और नाम है U R O B I L I N E, ठीक है, यूरोबिलिन, ठीक है। तो ये भी इसका नाम है, तो अगर ये भी मिलता तो ठीक था, लेकिन ये आपको दिया हुआ है तो दोनों एक ही है, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़े, नेक्स्ट आपका है ये रहा हिंदी में। चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टी है, लिखा हुआ which of the following is necessary for muscle contraction and nerves impulse transmission, तो चार आपके पास ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद है नेक्स्ट आपका हिंदी में ये रहा। चलिए question number thirty one, connection between axon and dendrite is called, तो इसका क्या हो जाएगा डेंड्राइट, ये आपका डेंड्राइट है और ये आपका एक्सन है, तो इसका कनेक्शन क्या हो जाएगा, इसमें से चार ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है बत्तीस है, तो इसमें लिखा हुआ है which of the following is an endocrine as well as exocrine gland, ठीक है। तो चार आपके पास ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है तैंतीस, तो लिखा हुआ है इसमें in the five kingdom classification the kingdom that includes the blue green algae and nitrogen fixation bacteria is, तो चार आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है थर्टी फोर क्वेश्चन नंबर, ये रहा आपका थर्टी फोर, ठीक है। डबल फर्टिलाइजेशन अकर्स इन, तो चार ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट आपका है thirty five, which of the following cell organelles contains hydro hydraulic enzyme, ठीक है। तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम किस में होता है, चार आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, ये रहा आपका हिंदी में, चलिए छत्तीस है, what is the effect of high temperature in enzyme activity, चार ऑप्शन आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है, ये रहा हिंदी में, अगला आपका है थर्टी सेवन लिखा हुआ the phase between meiosis one and meiosis two is, तो चार ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए इसके बाद है हाँ thirty eight, which of the following which of the following enzyme is responsible for the digestion of fat, तो फैट के लिए कौन सा है, तो ये फैट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होता है एंजाइम वो होता है लाइपेज। ये इंग्लिश में लाइपेज, हिंदी में लिपेज भी लिखा हो रहता है, तो कुछ भी देख लीजिए, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है the the amount of blood pumped by the ventricles per cardiac cycle is, तो चार ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है, सेवेंटी मिलीलीटर। इसके बाद आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट आपका है हिंदी में ये रहा। चलिए इसके बाद है फोर्टी, तो इसमें लिखा हुआ है antigen B is present in, तो एंटीजन बी है वो प्रेजेंट क्या रहता है उसमें, तो उसमें जो रहता है वो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया। इसका हिंदी में भी देख लीजिए, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका बायोलॉजी 2024 11th क्लास का क्वेश्चन पेपर। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। इसी तरह से आपको हम क्लास में क्लास ट्वेल्थ में भी मदद करते रहेंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताएं कि आपको किस ईयर का क्वेश्चन पेपर चाहिए। ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव आपको सभी क्वेश्चन पेपर यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। कंप्यूटर साइंस हो गया या फिर इकोनॉमिक्स, बायोलॉजी सभी का मिलेगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।